आज से करीब पाँच महीने बाद खेलों का महा कुम कहे जानने वाले उलम्पिक गेम्स जिसमें प्रॉक्सिमेटली 11,000 एथलीट्स और 206 देश भाग लेंगे 24 चुलाई को स्टार्ट होने वाले हैं हर 4 साल में होने वाले उलम्पिक गेम्स को 2003 में बिट जीतने के बाद 2020 के लिए जपान की राजधानी टोक्यो को चुना गया था लेकिन जैसे जैसे रहसे मय और घा तक कोरना वाइरस चीन के भार अपने पाव फिलाने लगा है उलम्पिक गेम्स के आयोजन पर संदे होने लगा है आपकी जानकारी के लिए बता दू जब तक दुनिया में वर्ल्ड वॉर्ड जैसी गंबीर स्थिती पैदा नहीं होती उलम्पिक गेम्स को कैंसल नहीं किया जाता पिछली बार उलम्पिक्स वर्ल वॉर्ड टू के दौरान 1944 में कैंसल किये गए थे पिछले 75 साल में हर बार अपने तह समय पर ही होते हैं अब बात कर लेते हैं कि क्यू लगता है कि कैंसल होंगे उलम्पिक्स 2020 कोरोना वाइरस एपी सेंटर यानि जहां से फैलना शुरू हुआ वुहान टोक्यो से लगबग 1500 मील दूर है जपान में अब तक वाइरस से 946 मामलों की पहचान की जा चुकी है और 11 लोगों की मौत हो चुकी है उलम्पिक गेम्स का कैंसल या फिर पोस्ट पॉन होने का मूल कारण चीन में मची तबाही नहीं बलकी चीन के बाद कोरणा वाइरस से पूरी दुनिया में मचा कोहराम और इरान, साउथ कोरिया, इटली और अमेरिका जैसे देश में कोरणा वाइरस का बढ़ता प्रकोप है ये सब वो देश है जिनका नाम उलम्पिक मेडल टेली में सबसे ऊपर आता है ग्लोबली चालिस हजार कनफर्मड केसे और तीन हजार के करीब मौते इरान में तो वाइस प्रेजडेंट हेल्थ मिनिस्टर समेथ आठ मिनिस्टर इस वाइरस से इंफेक्ट हो गए है जब भी कोरोना वाइरस का जिकर आता है 2003 में फैले सार्स से कंपेर जरूर किया जाता है खेलो से चुड़ा भी सार्स का किस्सा है सार्स महामारिक के फैलते देखते हुए तब 2003 में चीन में Women's World Cup को रत करना पड़ा था और venue बदलकर United States करना पड़ा था कहीं अब Tokyo Olympics भी तो कोरोना वाइरस की भेट नहीं चड़ जाएगा Olympics qualifying event जो चाइना में होने वाला था अब कोरोना वाइरस के चलते या तो cancel किया जा रहा है या फिर venue बदलकर दूसरे देशों में रखा जा रहा है Football, Boxing, Basketball और Badminton में Olympics qualifying games जो चीन में फरवरी में होने वाली थी उन्हें पहले ही Australia, Serbia और Jordan में स्थानांतरित कर दिया गया है अब बात कर लेते हैं कि Japanese officials की क्या statement है हाला कि मैं आपको clear clear बता दूँ कि Olympic Games को cancel या फिर postpone करने की आधारी खबर तो अभी तक नहीं आई है और जपानी officials ने बताया है कि वो coronavirus से फैले भाई को दूर करने की हर संभिव कोशिश कर रहे हैं लेकिन शक इसलिए पैदा होता है coronavirus के संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए उन्होंने Olympic Games के 80,000 volunteers की ट्रेनिंग को में तक postpone कर दिया है Olympic Games की परंपरा के नुसार अगले महिने Olympic Michelle को जपान की सभी 47 प्रांतों में ले जाने का प्लान है इसके लिए लगबग 10,000 torch bearers ने मास्क पहन कर dress rehearsal की कोरोना के डर से इसको देखने कम ही लोग अपने घरों से निकले कोरोना वाइरस से चाइना क्यों हुई हालत देखकर कोई भी देश धील नहीं बरतरा दुनिया भर में crowd pulling events cancel किये जा रहे हैं चाए वो इटली में soccer matches हो या फिर जपान marathon जिसमें 38,000 लोगों ने participate होने की उमीद थी बस 136 elite athletes को ही participate करने की इजाज़त दी गई उन्होंने भी मास लगा कर race में भाग लिया अब सवाल उठता है कि अगर Olympics जपान से cancel हुए तो कहा होंगे वैसे Olympic organize करने के लिए सालों पहले त्यारी स्टार्ट करनी पड़ती है लेकिन British Capital के मेर ने Olympic Committee से request की कि वो coronavirus के impact को अच्छी से समझे और अगर ज़रुवत पड़ी तो 2012 की तरह London Olympics होस्ट करने के लिए तयार है अब सवाल उठता है कि क्या visitors आएंगे matches देखने के लिए ये बड़ा सवाल बना हुआ है और अगर जपान coronavirus को कंट्रोल कर भी लेता है और तह समय पर Olympics टोक्यो में आयोजित किये जाते हैं तो भी coronavirus का भाय में कितने लोग Tokyo Olympics देखने के लिए जाएंगे कोई भी देश Olympic host करने के लिए लाखो करोडो डॉलर इसी उमीद में खर्च करता है कि वहाँ tourism बढ़ेगा नहीं investment आएंगी travel restrictions के चलते हुए चीन के खिलाडी international tournaments में participate नहीं कर पा रहा है training centers पहले से ही बंद है क्यूंकि South Asian countries जैसे कि South Korea, Singapore, Hong Kong, Iran और Thailand में coronavirus infected patients का number लगातार बढ़ रहा है ऐसे में हो सकता है कुछ countries Olympics में participate करने से मना करते और इन countries के athletes ही अगर participate नहीं करेंगे तो लोग Olympics देखने भी क्यूं जाएंगे host country कभी नहीं चाहेगा कि Olympic Games का वो वर्ष ऐसे large losses या फिर unsuccessful event से जाना चाहे दोस्तों अगर आपको मेरी इस वीडियो के पीछे की research और मेहनत अच्छी लगी हो, कारगर लगी हो तो प्लीज प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करके मेरा सहियोग करें और वीडियो को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में